SpaceX का Starship rocket हुआ blast, एलन मस्क के मंगल के सपनों को लगा जढ़ का टेसला कमपणी के फाउंडर एलन मस्क की कमपणी SpaceX Starship दुनिया के सबसे वड़े rocket में launch के बाद हुआ blast, हवा में उड़े चीथड़े SpaceX Starship दुनिया के सबसे वड़े रोकेट की लॉंचिंग फेल हो गई है SpaceX के Starship रोकेट में लॉंचिंग के कुछ देर बाद ही हवा में बिस्पोर्ट हो गया एलन मस्क की Space Research Company SpaceX Starship रोकेट लॉंच के कुछ देर बाद ही बिलाश्ट हो गया Starship रोकेट के हवा में ही चीथड़े उड़ गई यह इस रोकेट के लॉंच का पहला प्रियास था Company के एक अधिकारी ने कहा है कि Starship के साथ बहे हुआ है जिसे बहे Rapid Unplanned Assembly कहते है तीन दिन पहले भी Starship रोकेट की लॉंचिंग सेड्यूल की गई थी हालंकी खुछ तकनिकी कारणों की बज़े से लॉंचिंग को गुरुवार के लिए सेड्यूल किया गया था गुरुवार साम को जैसे ही SpaceX ने इस रोकेट को लॉंच किया सुरुवात में तो सब ठीक लग रहा था लेकिन और्विट में जाने से पहले ही रोकेट में जवरदस्त फ्लाश्ट हो गया इस फ्लाश्ट की बज़े से रोकेट हवा में ही दुआ दुआ होकर जल गया गटना के वीडियो भी सामने आ रहे हैं जिसमें साब दीख रहा है कि लौंचिंग के बाद यह रोकेट जमीन से बहुत उचाई पर पहुँच चुका था लेकिन अचानक ही इसमें पिसपोर्ट हुआ यह स्पेसेक्स कमपनी के लिए बड़ा जटका है क्योंकि कमपनी को इस रोकेट से काफी उमीदे थी इस घटना पर एलन मस्क ने ट्विट करके टीम के लिए अपना सपोर्ट दिखाया है मस्क ने ट्विट में कहा है कि इस लौंच से उनकी टीम ने अगले कुछ महीनों में होने वाले एक और लौंच के लिए बहुत सी चीजे सीखी है स्टार्ड सिप पर थी पूरी दुनिया की नजर रोकेट के बारे में स्पेसेक्स ने जानकारी सेर की थी इस रोकेट की मदद से इनसानों को भी दूसरे गिरोव पर भेजा जा सकेगा कमपनी ने बताया था कि एलन मस्क संदोजार उन्तिस तक इनसानों को अंत्रिक्स में भेजना चाहते हैं और बहाँ पर इनसानों के रहने के इंतिन्जाम भी करना चाहते हैं स्टार्ड सिप को इसी ओपरेशन के लिए तैयार किया गया था बता दे कि यह दुनिया का अब तक का सबसे वड़ा रोकेट था इसकी उचाई 395 में फिट यानी 120 मीटर थी हली में नासा ने भी संदोजार 25 तक अंत्रिक्स यात्रियों को अंत्रिक्स में भेजने की बात कही थी नासा ने भी अंत्रिक्स में बैग्यानिकों को भेजने के लिए इसी स्टार्ड सिप को चुना हैं स्टार्ट सिप रोकेट की लॉंचिंग भारतिय समय के अनुसार 20 अप्रेल संदोजा 23 की साम 7 बजे के आसपास की गई थी लेकिन लॉंच के 4 मिनट वाद ही करीब 33 किलोमेटर की उचाई पर रोकेट खट गया बता दें कि स्टार्ट सिप दुनिया का सबसे बड़ा रोकेट ह इसकी उचाई 395 फिट और यह रोकेट दो हिस्सों में बटा है उपर वाला हिस्सा जिसे स्टार्ट सिप कहते हैं यह अंत्रिक्स में यात्रियों को लेकर मंगल तक जाएगा इसकी उचाई 164 फिट है इसके अंदर 1200 टन इंदन आता है कहते हैं कि यह रोकेट इतना तेज है कि प्रत्वी पर एक कोने से दूसरे कोने तक जाने में केवल एक गंडा का समय लगाएगा